हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। घर के लिए वाईफाई राउटर लेना था, सोचा आपके लिए भी जो है इसके बारे में वीडियो बना दूं। अगर आपका एक लार्ज होम है तो वहाँ पे आपको ज़रूरत होती है कुछ एक्स्ट्रा करने की, एक राउटर से काम चलने वाला नहीं है। मेरे घर में भी बहुत सारा प्रॉब्लम था, तो मैंने जो है बीच में जो सेल हुई थी Amazon की, उसमें ये TP-Link वाला राउटर खरीदा है। अब यहाँ पे जो राउटर मेरे पास है, इसको अगर आप देखेंगे तो इसका मॉडल है AX-1800। ये TP-Link का डेको सीरीज का है, वाईफाई 6 है और 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे कुछ 570 Mbps की स्पीड देता है, 5 गीगाहर्ट्ज़ पे 1200 Mbps के आसपास स्पीड देता है। यहाँ पे वाईफाई 6 है, मैश टेक्नोलॉजी है, यानी कि इजीली जो है ये एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं। अब यहाँ पे ये बॉक्स अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है covers up to 4000 square feet, और अपना घर जो है वो 4000 स्क्वायर फीट है, but divided on 2 floors, मतलब एक फ्लोर जो है वो 2000 स्क्वायर फीट का है। तो मुझे तो इससे उम्मीद नहीं है कि एक जो डेको का सेट है, यानी कि जिसमें दो पीस आते हैं, वो पूरा 4000 स्क्वायर फीट कवर कर सकता है, क्योंकि एक फ्लोर पे नहीं, ऑब्वियसली बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन इनके होते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, दो सेट ले लिया। उस टाइम पे सेल में अच्छा प्राइस मिल रहा था, तो एक ये और एक ये, तो टोटल 4 हो गए, यानी कि 8000 स्क्वायर फीट जो है ऑन पेपर ये कवर कर सकता है। तो 4000 स्क्वायर फीट भी अगर अपना कवर करता है अच्छे से, अच्छी स्पीड देता है दोनों फ्लोर्स पे, तो I am more than happy. अब यहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों, अभी इसको फटाफट जो है अपन अनबॉक्स कर लेते हैं, अंदर क्या कुछ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पीछे से एक बार इसका नजारा देख लीजिए आगे बढ़ने से पहले, Unboxing देखने पहले, कि यहाँ पे दिया हुआ है किस तरीके से कनेक्ट करता है, तो वो सब चीज़ें आप देख सकते हैं जब आप खरीदेंगे तो, या फिर इसको पॉज करके भी देख सकते हैं। यहाँ पे ये स्लाइड आउट हो जाता है इस तरीके से, और अंदर का जो व्हाइट बॉक्स है उसके अंदर इस टाइप के जो है दो हमको राउटर्स देखने मिल जाते हैं डेको वाले। तो ये जो है कुछ इस तरीके से मिलते हैं हमको, और सभी एक जैसे ही है यूनिट्स, तो यहाँ पे कोई भी मेन यूनिट नहीं है, किसी को भी आप मेन यूनिट बना सकते हो। यहाँ पे दो पोर्ट्स दिए हुए हैं, यहाँ पे भी दो पोर्ट्स दिए हुए और एक पावर जो है कनेक्शन वाला पोर्ट है। यहाँ पे भी कुछ चीजें दी हुई है, वो भी चेकआउट कर लेते हैं। कुछ केबल्स वगैरह है तो वो हम लोग जो है देख लेते हैं, जो भी यूजफुल होगा। तो यहाँ पे गाइस हर बॉक्स के अंदर आपको जितने का सेटअप लेते हैं उतने के मुताबिक जो है आपको पावर अडाप्टर्स मिल जाएंगे। तो ये दोनों यूनिट्स के लिए एक एक है, और यहाँ पे एक इथरनेट केबल इन्होंने दिया है जो कि एक फ्लैट टाइप का है और दिखने में अच्छा लग रहा है। देखते हैं यूजेज कैसा है इसका, टैंगल नहीं होगा ये क्योंकि फ्लैट है। अब मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे दो इथरनेट केबल तो एटलीस्ट देना चाहिए था क्योंकि दो यूनिट्स है, लेकिन यहाँ पे एक यूनिट को आपको मेन राउटर की तरह लगाना है और दूसरे को जो है उसके साथ वायरलेसली कनेक्ट करना है, तो इसलिए एक दिया हुआ है। एडिशनल आप लेना चाहे तो अलग से लेना पड़ेगा आपको। बॉटम की तरफ से देखेंगे तो यहाँ पे कुछ वेंट्स बने हुए कूलिंग के लिए, और यहाँ पे चार रबर पैड है ताकि टेबल से हिले नहीं, एक जगह जो है जमे रहे। और ऊपर कुछ डिजाइन जैसा इन्होंने दिया है, लैम्प जैसा, तो ये देखने में जो है काफी प्यारा है। और नीचे रीसेट का बटन दिया है जिसको आपको पेन की मदद से या कोई पॉइंटेड ऑब्जेक्ट की मदद से रीसेट करना पड़ेगा। तो चलो, अपना ऑफिस में तो कुछ काम नहीं, छोटा सा ऑफिस है, घर पे चलते हैं और घर पे चेकआउट करते हैं कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो गाइज ये अपना घर है जहाँ पे हम आ गए हैं और इसको हम अब जो है इंस्टॉल करेंगे। चार मैंने क्यों मंगाया ये शायद आपको समझ में आए, या तो फिर हो सकता है मैं ही गलत हूँ। अब इसके अंदर एक पैक के अंदर जो दो दिए हुए हैं तो यहाँ पे बोलता है 4000 स्क्वायर फीट कवर करेगा, मतलब एक जो है 2000 स्क्वायर फीट कवर करना चाहिए। अभी अपना घर देख लो पहले तो ये जो हॉल का एरिया है इसके अंदर अपना जो एग्जिस्टिंग राउटर है वो यहाँ पे लगा हुआ है। ये TP-Link का आर्चर 6 है, शायद हो सकता है मैं कुछ गलत नाम बोल रहा हूँ। ये एक जो है वाईफाई सिक्स वाला राउटर नहीं है, लेकिन यहाँ पे लगा हुआ है और इसमें से बहुत सारे इथरनेट केबल निकले हुए। क्यों ऐसा है? क्योंकि घर में सब जगह वाईफाई की कनेक्टिविटी पहुंचती नहीं थी, तो एक इथरनेट केबल इस साइड गया है, एक यहाँ पे गया है बेडरूम के अंदर। यहाँ पे दो बेडरूम्स है जिसके अंदर ये वाईफाई जो है पहुंचता नहीं है। हालांकि ये भी बोलता है कि 2000 स्क्वायर फीट, 2500 स्क्वायर फीट, लेकिन पहुंचता नहीं है। तो ये जो हॉल है हमारा, ये एल शेप का, इसको पूरा कवर कर देता है। इस साइड पे देख सकते हैं आप मेरे पीछे, इस साइड से लेके यहाँ पे जो मेरे पीछे इस तरफ मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे जो टेरेस है वो, और वहाँ पे पीछे जो किचन का एरिया वहाँ तक कवर करता है, लेकिन वो बेडरूम्स के अंदर जाता नहीं है। तो एक जो इसमें का राउटर है वो हम लोग लगाते हैं सबसे पहले, और उसके बाद देखते हैं कि क्या वो बेडरूम्स के अंदर नेटवर्क आता है या नहीं आता है। उसके बाद दूसरा वाला लगाएंगे, उसके बाद तीसरा और चौथा, क्योंकि ये जो 2000 स्क्वायर फीट ये फ्लोर है, वैसे ही 2000 स्क्वायर फीट जो है ऊपर का फ्लोर भी है जहाँ पे कवर होना चाहिए। अब इसके अंदर एक नेगेटिव पॉइंट ये है दोस्तों कि जैसे यहाँ पे पांच जो है पोर्ट दिए हुए हैं, यहाँ पे सिर्फ दो है, तो आपको एक नेटवर्क स्विच भी इसके अंदर लेना पड़ेगा, वो भी हम लोग जो है इस्तेमाल करेंगे और उसको भी मैंने मंगाया तो वो भी आपको दिखाऊंगा मैं। और गाइस जो मेरा एग्जिस्टिंग राउटर है उसकी जो डाउनलोड और अपलोड स्पीड है वो आपके सामने है, देख सकते हैं आप। यहाँ पे 100 एमबीपीएस का कनेक्शन है, उससे थोड़ा बढ़ के ही मुझे मिल रहा है। अब ये वाला राउटर लगा के देखते हैं। तो गाइस अभी अपना ये जो राउटर है TP-Link का डेको वाला, ये मैंने कनेक्ट कर दिया पावर सोर्स के साथ, यहाँ पे पीछे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे इंटरनेट की जो केबल है, क्योंकि ये राउटर है मॉडेम नहीं है, तो इंटरनेट की जो नेटवर्क प्रोवाइडर की केबल आई है इसके जरिए से फाइबर ऑप्टिक कनेक्शन है, तो ये यहाँ पे मैंने जो है कनेक्ट कर दिया। अब कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड लाइट आई, अब ये सेटअप नहीं हुआ है। अभी अपना जो iPhone है या एंड्रॉइड Phone जो भी आपके पास है उस पर ये एप्लीकेशन जो है इनका, ये आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे ये आपको मिलेगा बॉक्स के ऊपर ही क्यूआर कोड स्कैन करके, और यहाँ पे आपको बस सेटअप प्रोसेस जो है ये फॉलो करते चले जाना है। अब ये जो एप्लीकेशन है गाइस, इसमें सब चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगी, तो यहाँ पे मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं। बस यहाँ पे देखिए आपको पूरे जो सीरीज है वो मिल जाएगा। तो बॉक्स पे आपके लिखा ही है कौन सा मॉडल आपने ऑर्डर किया, जैसे हमने x20, तो इसको सिलेक्ट कर दिया, तो नेक्स्ट नेक्स्ट करते हुए हमको जो है सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी है। और इसके सेटअप प्रोसेस में गाइस आगे आपको ये भी पूछेगा कि ये जो पर्टिकुलर आपने यूनिट रखा है डेको का, ये कहाँ पे रखा है, मास्टर बेडरूम में, लिविंग रूम में, हॉलवे, बेडरूम, किचन। तो यहाँ पे आप इसको भी चूज कर सकते हैं, कस्टम भी यहाँ पे नेम आप दे सकते हो। तो हमने लिविंग रूम में रखा है तो लिविंग रूम पे हम क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आपको जो आपके नेटवर्क प्रोवाइडर के जितना यूजर आईडी, पासवर्ड जो कुछ भी है सब यहाँ पे आपको एंटर करना है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने सारे डेकोस जो है कनेक्ट कर लिए एक दूसरे के साथ और 15-20 दिन इसको इस्तेमाल भी कर लिया। यानी कि वीडियो का जो पहला पार्ट देखा था आपने वो 15-20 दिन पुराना था और अभी का जो है 15-20 दिन बाद का पार्ट है। तो यहाँ पे मैंने एक और चीज़ किया है, वो है इंटरनेट स्पीड भी अपनी डबल करवा ली है। तो यहाँ पे हम लोग जो है इंटरनेट स्पीड एक बार देख लेते हैं, तो आपको दिखा देता हूँ कि 200 एमबीपीएस का अपलोड स्पीड है, 200 एमबीपीएस की डाउनलोड स्पीड है। तो यहाँ पे मैंने ये इसलिए भी कर लिया क्योंकि ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत थी और एक बार इसका चेक भी हो जाएगा कि प्रॉपर हमको स्पीड मिल रही है या फिर नहीं मिल रही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं download speed is clearly more than 200 Mbps।
और अपलोड स्पीड भी जो है उतनी ही है। गाइस मैं आपको लोकेशन दिखाता हूँ कहाँ कहाँ पे मैंने डेको लगाया। तो एक तो यहाँ पे लगाया है जो कि मेरा मेन डेको है, दूसरा जो है यहाँ पे रेफ्रिजरेटर के ऊपर किचन वाले पोर्शन में लगाया है। तो यहाँ पे जो अंदर वाला बेडरूम है लेफ्ट साइड वाला और ये राइट साइड वाला बेडरूम है, ये पूरा ये दोनों डेको जो है कवर करते हैं, यानी कि पूरा फ्लोर जो है कवर करते हैं। एक बार Speed Test कर लेंगे अंदर जाके। यहाँ का तो मैंने दिखा दिया आपको कि आपको 200 सौ मिलता है। यहाँ पे गाइस मैं इस वाले रूम में आ गया हूँ, वहाँ पे देख सकते हैं मेरा हॉल वाला पोर्शन है, यहाँ पे कोई भी राउटर नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप जो नेटवर्क है वाईफाई का वो फुल दिखा रहा है, क्योंकि जो किचन वाला डेको है वहाँ से इसको जो है फुल नेटवर्क मिल रहा है। तो ये एक अच्छी चीज़ है क्योंकि ये रूम में पहले वाईफाई नहीं था तो अभी है। लेट्स सी द स्पीड के कम है ज़्यादा है कितनी है, जो है आपके सामने आपको क्लियरली नजर आएगी। तो यहाँ पे जो है मुझे तकरीबन 30 एमबीपीएस का डाउनलोड स्पीड मिल रहा है और अपलोड देख लेते हैं कितना मिलेगा। तो अपलोड स्पीड देख सकते हैं आप यहाँ पे जो है 100 एमबीपीएस के आसपास है। एक्चुअली यहाँ पे मिक्स्ड रिजल्ट आता है, ये कंसिस्टेंट नहीं रहता क्योंकि अलग अलग डेको से जो है कनेक्टेड रहता है। कभी हॉल वाले डेको से रहेगा तो स्पीड कम आएगी और किचन वाले डेको से रहेगा तो स्पीड जो है यहाँ पे ज़्यादा आएगी, लेकिन फिर भी आपको डिसेंट स्पीड मिल जाएगी जिससे आप ब्राउजिंग वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं सेकंड टाइम जब Speed Test कर रहा हूँ तो यहाँ पे नेटवर्क कम दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे वाईफाई की स्पीड जो है ये डेढ़ सौ एमबीपीएस के आसपास है। यहाँ पे मोर देन इनफ आपको स्पीड मिल सकती है, लेकिन अगेन यहाँ पे जैसे मैंने बताया आपको मिक्स्ड रिजल्ट मिलेंगे, किस वाले डेको से कनेक्टेड है उस पर डिपेंड करता है, लेकिन फिर भी थर्टी फोर्टी एमबीपीएस के नीचे ये ड्रॉप नहीं होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप डाउनलोड अपलोड स्पीड यहाँ पे फिर से सेम लोकेशन पे मैं टेस्ट कर रहा हूँ और काफी अच्छी आ रही है। अभी हम लोग गाइस ये जो डेको है हमारा यहाँ से चलते ऊपर की तरफ जाते हो, यहाँ पे आप जो है नेटवर्क पे ध्यान रखना, ये ऑटोमेटिकली जो है ऊपर लगे हुए नेटवर्क पे स्विच हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे जो सिग्नल है वो ज़्यादा ड्रॉप नहीं होगा, एक आध पॉइंट ड्रॉप होगा और ऑटोमेटिकली जो है ये राउट हो जाएगा दूसरे नेटवर्क पे, जो यहाँ पे जो है सबसे कमाल की चीज़ है। अभी तो फिलहाल ड्रॉप नहीं हुआ है, लेट्स सी के ड्रॉप होता है या नहीं, और ड्रॉप होगा तो भी यहाँ पे हमारा दूसरा डेको नीचे रखा हुआ है जिससे ये ईजिली कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप नेटवर्क कंसिस्टेंट है, नेटवर्क ड्रॉप नहीं होगा और जो नेटवर्क एक है मेरा नवाब होम वाला ये पूरे घर में एक ही रहेगा। अब यहाँ पे जो ये देखो फ्लोर पे रखा हुआ है ये गलत लोकेशन है एक्चुअली, इसको जो है यहाँ ऊपर की तरफ मुझे माउंट करना है, जो कि मैं करने वाला बहुत जल्दी, टाइम नहीं है। दूसरा देखो वहाँ पे किचन में अंदर की तरफ है, तो ये दोनों भी एक दूसरे के साथ पेड है और पूरे घर में एक ही वाईफाई कनेक्शन है जैसे मैंने आपको बताया। अब यहाँ पे ये वाला बेडरूम है जिसमें नेटवर्क नहीं आता था क्योंकि इसमें भी कोई वायर्ड कनेक्शन नहीं था, उसको चेक करेंगे। और यहाँ पे इस डेको के सामने ये एक 700 स्क्वायर फीट का टेरेस है जिसपे हम चेक करेंगे अभी स्पीड हमको मिल रही है कि नहीं मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी इंटरनेट कनेक्शन नहीं है। सो लेट्स सी कि यहाँ पे हमारा जो नेटवर्क है वो ड्रॉप होता है या नहीं होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं network bars are full, which is a very nice thing. काफ़ी पावरफुल है, एक एक डेको भी जो है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। शायद तीन में यूज़ करता तब भी काम हो जाता, लेकिन फिर भी जो बेस्ट से बेस्ट था वो घर के लिए अपने को करना था। तो यहाँ पे गो करते हैं हम लोग स्पीड चेक कर लेते हैं, डाउनलोड एंड अपलोड स्पीड कि कितनी हमको मिल रही है। नीचे दो सौ एमबीपीएस का कनेक्शन है और यहाँ पे एक बार जो है चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप तकरीबन 100 एमबीपीएस के आसपास का डाउनलोड स्पीड हमको मिल रहा है, which is a very nice thing, क्योंकि काफ़ी लंबा डिस्टेंस है। वहाँ पे देख सकते हैं आप काफ़ी दूर पे जो है वो रखा हुआ है और यहाँ पे अपलोड स्पीड थोड़ी कम मिल रही है, जो कि मुझे लगता है अगेन मिक्स रिजल्ट की वजह से ऐसा है। अपलोड स्पीड बाद में फिर से चेक करूँगा तो ज़्यादा भी मिल जाएगी। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि इसके अंदर आपको रोमिंग फैसिलिटी फुल मिलती है। देख सकते हैं आप डाउनलोड अपलोड स्पीड यहाँ पे है, एक बार वो वाले रूम में भी चेक कर लेते हैं। गाइस इस वाले रूम में मैं आ गया हूँ, देख सकते हैं आप यहाँ पे किचन का एरिया है और वो हॉल वाला एरिया ऊपर वाला। तो यहाँ पे एक बार स्पीड चेक कर लेते हैं और यहाँ पे हमारा वीडियो जो है इसका ही आखिरी पार्ट, जिस कमरे में नेटवर्क नहीं आ रहा था वो कमरे में मैं बैठा हूँ। तो यहाँ पे डाउनलोड स्पीड देख लेते हैं विच इज अराउंड फिफ्टी एमबीपीएस मुझे लगता है मिल जाएगा ये भी एक बार और मैं टेस्ट करूँगा तो हंड्रेड एमबीपीएस के आसपास। और मुझे अब अपलोड स्पीड एक बार चेक करनी है, तो अपलोड स्पीड भी दोस्तों उतनी है 40 से 50 एमबीपीएस के आसपास की अपलोड स्पीड या मे बी 35 टू 40 एमबीपीएस की। तो यहाँ पे भी डिसेंट अपलोड स्पीड जो है मुझे मिल रही है। अगेन यहाँ पे जो डेकोज मैंने लगाए हुए हैं उसका लोकेशन जो है थोड़ा और मुझे बेटर करना है। अगर मैं उसको लोकेशन थोड़ा बेटर करूँगा, थोड़ा हाई माउंट करूँगा, जैसे नीचे वाले फ्लोर पे किया है, फ्रिज के ऊपर रखा है, उस तरीके से यहाँ पे भी रखूँगा तो यहाँ पे भी मुझे जो है अच्छी स्पीड मिल सकती है। यहाँ पे एक बार हम लोग वॉक करते हुए तो किचन वाले एरिया की तरफ जाते हैं, देखते हैं स्पीड कुछ इंप्रूव होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 60 एमबीपीएस के आसपास जो है नेटवर्क स्पीड मिली। तो यहाँ पे जो लोकेशन है वो थोड़ी और बेटर बनानी चाहिए मुझे। तो ये वो किचन वाला पोर्शन है गाइस जहाँ पे ये डेको रखा हुआ है अपर अपर फ्लोर का। तो यहाँ पे एक बार Speed Test कर लेते हैं, इसके पास रखिए तो देख लेते हैं ये एक्चुअल में कितना स्पीड जो है हमको दे रहा है, यानी कि नीचे फ्लोर का जो स्पीड है वो यहाँ पे हमको कितना देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो अराउंड जो है वही सिक्सटी सेवेंटी एमबीपीएस। तो इस तरीके का आपको जो है रिजल्ट देखने मिलेगा इन चार डेकोस की मदद से। तो ये थी दोस्तों कहानी TP-Link के Deco mesh wifi router system की। वाईफाई 6 है तो आपको जो इसमें स्पीड वगैरह मिलती है काफ़ी अच्छी देखने मिलती है। अभी दो सौ एमबीपीएस का ही ऑप्शन है हमारे पास, और जितना बढ़ेगा तो वो भी ये सपोर्ट करेगा, वो अच्छी चीज़ है। और ये जो चार हज़ार स्क्वायर फीट का एरिया है, अगर आपका भी ऐसा ही है कि दो हज़ार दो हज़ार से स्प्लिट है तो दो यूनिट से आपका काम नहीं होने वाला। मुझे ऐसा लगता है आपको चार यूनिट्स या तीन यूनिट्स एटलीस्ट जो है लेना पड़ेगा। तो वो चीज़ का ध्यान रखना। ये लोग क्लेम करते हैं डेफिनेटली, लेकिन एंड टू एंड अगर आपको रीच चाहिए, कवरेज जो है आपको हर एरिया में चाहिए और अच्छी स्पीड चाहिए, तो आपको थ्री टू फोर ये टाइप के जो है डेको राउटर्स आपको लेने पड़ेंगे। वैसे आप एक से भी शुरुआत कर सकते हो और आप लेना चाहते हो तो एक भी जो है रेगुलर राउटर से काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। हाँ, इसका प्राइस भी ज़्यादा है, लेकिन परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छा मिलता है और इनका एप्लीकेशन भी बहुत बढ़िया है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और डाउन टाइम जो है राउटर में मुझे नहीं के बराबर मिला, यानी कि कभी कभार होता है कोई डेको डिस्कनेक्ट और वो जो है ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है और काफ़ी रिच और अच्छा एक्सपीरियंस है इसके एप्लीकेशन का। बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, आपको लेना तो ले सकते हैं, मेरी तरफ से रिकमेंडेड है अगर आपका एक लार्ज होम है तो। इसका जो लिंक है बाइंग का वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आएगा उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.